हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? कैसे हैं जल्दी से बता दीजिए। सबको मेरी वॉइस अच्छे से आ रही है ना? प्लीज़ बता दें मुझे। और सभी मुझे सुन पा रहे हैं ना सभी स्टूडेंट्स? तो दोस्तों आज very good morning to all of you. आप सभी का स्वागत करता हूं इंडिया के number one study channel WiFi study पर पार्ट ऑफ अनअकैडमी। सभी लोग जुड़ जाइए, हम जो पढ़ रहे हैं वो बेहतरीन पढ़ रहे हैं। सर्किल के वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो अक्सर आप छोड़ के आते थे एग्जाम में, लेकिन आज के बाद नहीं छोड़कर आओगे, इतनी मैं गारंटी से कहता हूं। बस आपको डेली क्लास करनी है, क्योंकि पता है ये चीजें मैं आपके लिए क्यों करवा रहा हूं। कुछ लोग इसको ले रहे हैं कि सर इतने दिन हो गए ज्योमेट्री चलते चलते, ये वो वाली बात नहीं है। ये आपकी लर्निंग का है, आप कितना सीखना चाहते हैं, ठीक है। एक टीचर आपके लिए दिन भर मेहनत करके ये क्वेश्चंस लेकर आते हैं कि आपको बेहतर से बेहतर, मतलब अब कहीं आप जिंदगी में, अ, रुके ही नहीं, आपको जो चीज़ डर लगता है उस डर को निकालने के लिए काम किया जा रहा है, ये ध्यान रखना हमेशा, ठीक है। तो बी पॉजिटिव, और ऑब्वियसली आपके लिए दिन भर दिन मेहनत की जा रही है और दिन पर हम मेहनत करते रहेंगे, लेकिन आप इस चीज़ को पॉजिटिव लें, क्योंकि ये जो क्वेश्चंस मैं आपको करवा रहा हूं ये आपके हर परीक्षा में पूछे जाएंगे और आपको करके आने पड़ेंगे। तब आप ये ना कहो कि हमने नहीं पढ़ा था, चाहे वो सिचुएशन कैसी भी हो, ठीक है डियर। तो सभी लोगों का स्वागत करता हूं जी, बिल्कुल very good morning to all of you, है ना। तो वीडियो को शेयर जरूर कर दें, आपसे यही विनती रहती है स्टार्टिंग में, लाइक जरूर कर दें। साथ के साथ अनअकैडमी पर, अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन पर अगर आप कोई भी कैटेगरी का सब्सक्रिप्शन लेने जा रहे हो, वो कोई भी हो, यानी कि कोई भी एग्जाम की कैटेगरी हो, कोई भी एग्जाम की कैटेगरी हो, कोई भी गोल हो आपका, यूपीएससी, बैंक, रेलवे, डीआरडीओ, जिसमें सीडीएस, एफकेट में क्लास चलती है, सीजीएल, सीएचएसएल, सीपीओ, एसएससी वाली कैटेगरी, सब में आपको अगर डिस्काउंट चाहिए तो आप साहिल टेन कोड लगा सकते हैं, S A H I L one zero, S A H I L one zero without any space. साथ के साथ ये मोटिवेशनल कोट है आपके लिए, जो समझ जाएगा वो अच्छी तरीके से समझ जाएगा, जो नहीं समझेगा और तो फिर नहीं समझेगा। और आज एक जिंदगी की डेफिनेशन और बताऊंगा आपको मैं, है ना, तो याद दिला देना कि जिंदगी की क्या डेफिनेशन है, ठीक है। तो उजालों में मिल ही जाएगा कोई ना कोई, जब आपको लगेगा ना कि हमें किसी की जरूरत नहीं है, तो उजालों में क्या होगा, मिल ही जाएगा कोई ना कोई। तलाश उसकी करो जो अंधेरों में साथ दे, यानी कि जो आपका साथ दिया जा रहा है, जो आप लगातार पढ़ रहे हैं, तो चाहे वो पेपर का पेपर डेट ना हो, लेकिन फिर भी कंटिन्यूटी बहुत जरूरी है। ये एक टीचर्स का एफर्ट दिखाने के लिए मोटिवेशनल क्वेट दिया है मैंने आपको, ठीक है। तो अब जब एग्जाम डेट आएगी ना, तब तो दुनिया भर के लोग पढ़ाने लग जाएंगे आपको कि ऐसे पढ़ लो, ये पढ़ लो, वो पढ़ लो, लेकिन तलाश उसकी होनी चाहिए जो अंधेरों में भी साथ दे। आज जिस समय आपको पढ़ना एक्चुअल में है उस समय वो आपको पढ़ाएं, ठीक है। तो सभी से यही स्वागत, यही विनती करूंगा कि वीडियो को शेयर और लाइक कर दिया करें आप लोग, बिना किसी दिक्कत के, बिना किसी प्रॉब्लम के, क्योंकि ये आपके लिए किया जा रहा है सब कुछ। ये क्वेश्चन था, बहुत सारे स्टूडेंट्स को इसमें डाउट था कल, तो चले आज इस क्वेश्चन को करते हैं। चलिए, हाँ सब जगह कर्फ्यू लगा हुआ है, पता है है ना, लेकिन पढ़ाई नहीं रुकनी चाहिए, ठीक है। हाँ, तो ये क्वेश्चन आपके सामने आया था। एक स्टूडेंट का कल मेरे से डाउट था कि सर ये बता दीजिए कि आपने जो यहाँ पर एक सर्किल लिया था वो क्या सर कैसे पता चलेगा कि वो इसके सेंटर से गुजर रहा है एंगल बाइसेक्टर। ये डाउट था आप लोगों में से भी बहुत सारों का होगा कि सर कैसे पता चलेगा कि एंगल बाइसेक्टर सर्किल के सेंटर से गुजर रहा है। तो my dear student, आप लोगों को इतना तो मैंने सिखाया है यार, है ना। देखो जरा, मैंने फिर उसको जवाब भी दिया था कि भाई ये एक सर्किल है मान लो, और यहाँ पर मान के चलिए ये आपका एक बेस है और इस तरीके से ये आपके सामने एक और ऐसे बाहर एक बिंदु है, यही तो था, इस तरीके से केस बन रहा है ना। मैं इसको अच्छे से बना देता हूँ एक बार और, है ना, मैं अच्छे से बना देता हूँ, देख लीजिएगा कि भाई ये आपके सामने एक सर्किल था और मैंने कह दिया कि भाई इस तरीके से एक पॉइंट बन रहा, बाहर एक बिंदु बन रहा है आपका। आप लोग मुझे बताओ, क्या हम ये जानते हैं, क्या हम ये जानते हैं कि अगर यहाँ इसका एक सर्किल का सेंटर है तो ये आपका परपेंडिकुलर होगा? बोलो, ये भी आपका परपेंडिकुलर होगा, ये तो सबको पता है। और अगर मैं इसको इससे मिला दूं, इसको इससे मिला दूं, तो क्या मैं ये कह सकता हूं my dear student कि ये वाली स्पर्श रेखा इस वाली स्पर्श रेखा के बराबर होगी? होगी या नहीं होगी बोलो? ये वाली स्पर्श रेखा इस वाली स्पर्श रेखा के बराबर होगी, होगी ना। अब आप लोग मुझे बताओ कि ये रेखा, यह रेखा और यह रेखा बराबर है। इसी तरीके से इस वाले ट्राइंगल में ये वाली लाइन और ये वाली लाइन भी बराबर है, और ये आपका क्या है, कॉमन लाइन है, है ना। साथ के साथ ये एंगल भी आपका बराबर है। तो क्या मैं ये नहीं कह सकता कि जो ये आपके सामने है ये एंगल बाइसेक्टर ही होगा, यानी कि ये जो है ये आपका एंगल बाइसेक्टर ही कहलाएगा, ठीक है। ये एंगल, ये एंगल आपका, ये, ये जो लाइन है ना, ये एंगल बाइसेक्टर ही होगा, यानी कि ये दोनों कोणों को बराबर भागों में विभाजित करेगी, करेगी ना, क्योंकि सेम ही तो है। अगर इस ट्रायंगल को अगर मैं देखूं तो ये भी तो कॉन्ग्रुएंट है इस वाले ट्रायंगल के, अगर इसका वैल्यू वो है तो ये भी वैल्यू सेम ही रहेगा। तो इस वजह से ऐसा होता है, ठीक है, कि जो आपका पास वाले जो वृत्त होता है उसके सेंटर से होकर गुजरता है एंगल बाइसेक्टर। क्लियर हो गया? चलिए वेरी गुड, जिनको क्लियर हो गया होगा डाउट। अब इस क्वेश्चन को करते हैं, किसी का आंसर आया? वेरी गुड, शक्ति राज का इसका आंसर आ गया है। तो चलें इस क्वेश्चन को करते हैं। आप लोग मुझे बताओ, वही वाली बात कर रहा हूं मैं कि फिर से मैं अगर एक एंगल बाइसेक्टर निकालता हूं तो इसके सेंटर से निकलते हुए कहीं ना कहीं जाकर मिल जाएगा। आप लोग मुझे बताएं, यहां पर आकर वो मिल गया। तो पहली बात मुझे बताओ कि क्या मैं ये कह सकता हूं my dear student कि ये आपकी क्या है, ये आपकी रेडियस are है, यह भी आपकी रेडियस are हो जाएगी, ये भी आर है, ये भी आर है और ये भी आर हो जाएगी। बोलो तो क्या आप इस वाली साइड को क्या कह सकते हो कि सर ये तो टू are हो गया, ये टू are है तो ये वाला हिस्सा भी क्या है आपका, ये भी तो आर है, यानी कि ये भी आपका आर हो गया। हो गया नहीं हो गया? बोलो। चलिए भाई यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा, ऐसी मैं उम्मीद कर रहा हूं। मस्त तरीके से समझिए। हम जानते हैं कि ये पूरी की पूरी डायमेंशन कितनी है, तीन है। कितनी है? पूरी की पूरी भुजा आपकी तीन है। तो आप लोग मुझे बताओ, अगर मैं ये वाला ट्राइंगल ले रहा हूं, ये वाला ट्राइंगल जो मैंने आपके सामने बनाया है, तो ये वाली भुजा कितनी हो जाएगी? थ्री माइनस थ्री आर हो जाएगी। बोलो, कोई दिक्कत आप लोगों को, कोई परेशानी यहां तक नहीं होनी चाहिए। देखो है ना, थ्री माइनस थ्री आर हो जाएगी। अब आप लोग कॉन्सेप्ट को समझो कि ये वाला एक ट्राइंगल मैंने ले लिया, अब एक दूसरा ट्राइंगल मुझे दिख रहा है, लेकिन आपको मैंने कल एक बात बताई थी कि अगर ये एंगल बाइसेक्टर माना है आपने, तो क्या आप ये भुजा निकाल सकते हो क्या? ये कितनी हो जाएगी जल्दी से बताओ। तो क्या मैं ये कह सकता हूं पांच और तीन आठ रेशो बराबर आपका चार हो गया, क्योंकि ये चार के बराबर है ना, तो एक रेशो बराबर आपका वन बाई टू हो जाएगा और यहां तीन रेशो बराबर कितना हो जाएगा, थ्री बाई टू। कोई दिक्कत माय डियर स्टूडेंट्स, किसी को कोई समस्या? शानदार कॉन्सेप्ट है शानदार स्टूडेंट्स के लिए, बहुत ही क्लासिक कॉन्सेप्ट है। अब क्या मैं ये कह सकता हूं दो ट्राइंगल मेरे सामने बन रहे हैं, कौन कौन से बन रहे हैं सर हमें दिखाओ आप। तो मैं कहूंगा एक तो ये बन रहा, एक ये वाला, एक ये ट्राइंगल है और एक बड़ा वाला ट्राइंगल है, ये वाला पूरा बड़ा वाला। तो क्या हम लगा सकते हैं इसमें थीटा लगा लो या थेल्स थ्योरम कुछ भी लगा लो, मतलब रेशो बराबर कर दो आप, तो कुल मिला के बात ये है। तो लंब बटे आधार, तो क्या मैं कह सकता हूं three minus three R upon R बराबर बड़े वाले का कितना है तीन है और आधार कितना है तीन बटे दो, तो तीन बटे दो, तो तीन से तीन कट गया। सॉल्व करेंगे थ्री माइनस थ्री आर बराबर टू are, यहां से निकल कर आ रहा है थ्री बराबर फाइव आर, आर बराबर कितना हो गया थ्री बाई फाइव। दिमाग में रखिएगा, कॉन्सेप्ट बहुत प्यारा है, आपको बहुत कुछ सीखने को मिल रहा है, ये बड़ी बात है। ठीक है, चीजें क्लियर हो रही हैं। बहुत प्यारा कॉन्सेप्ट है डियर, बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट है। मैं दोबारा से बता रहा हूं कि यहां ये निकालना आना चाहिए। मैंने कल भी बताया था कि इन रेशो में जाता है, आठ रेशो बराबर अगर चार सेंटीमीटर है तो एक रेशो बराबर एक बटे दो होगा। तो ये वाला हिस्सा क्या होता है, इस वाले का मल्टीप्लाई कर दो बस रेशो का, तीन इंटू वन बाई टू, और ये वाला हिस्सा कितना हो जाएगा फाइव इंटू वन बाई टू। तो हमने क्या किया, हमने दो ट्राइंगल बनाए, एक तो ये वाला ट्राइंगल दिख रहा है और एक बड़ा वाला ट्राइंगल दिख रहा है, बड़ा वाला ट्राइंगल ये वाला। तो इसमें लंब बटे आधार और इसमें पूरा लंब कितना है तीन और आधार कितना है तीन बटे दो लगा दिया, बस कुछ नहीं किया, दोनों को बराबर कर दिया मैंने। ठीक है, जिसको समझ में नहीं आया कल वाली वीडियो भी देखना, मैंने कल डिटेल में पूरा एंगल बाइसेक्टर आपको समझाया था। ठीक है भाई साहब, सर एनटीपीसी पढ़ा रहे हैं ना, हाँ दोनों पढ़ा रहे हैं भैया ना। सर एनटीपीसी भी पढ़ा रहे हैं, यूपीएससी भी पढ़ा रहे हैं, एसएससी भी पढ़ा रहे हैं। यूपीएससी की क्लास दस बजे चलती है सुबह, है ना। चलिए तो चलिए आगे चलते हैं। अगला प्रश्न तो ये मैंने करवाई दिया पूरा का पूरा आपको सॉल्व, यही क्वेश्चन था। अगला क्वेश्चन क्या था वो आप लोग करके बताओगे। सेम कॉन्सेप्ट है, एक बार आप खुद ट्राई तो करो, मेरे कहने पर एक बार ट्राई कर लो यार, क्या जा रहा है, एक बार ट्राई करके देखो। सेम कॉन्सेप्ट है, अब यहाँ से एंगल बाइसेक्टर जाएगा, एक बार ट्राई करिए और आंसर दीजिए। जिनको समझ में नहीं आया, जैसे कि प्रदीप है, प्रदीप कल तो आए नहीं थे, मैंने देखा था। सर लगता है यूपीएससी का क्वेश्चन है, नहीं नहीं यूपीएससी में ज्योमेट्री नहीं आती है, ठीक है, है ना। क्वेश्चन अच्छे क्वेश्चन करो, वही वाली बात है, आप चुटपुट चुटपुट क्वेश्चन करते आए हो आज तक और उसी में खुश रहते हो। कभी कोई अच्छा क्वेश्चन करने की ना तो सोची या ना किसी ने आपको करवाया है। अब करवा रहे हो तो फिर आपको लग रहा है कि तो हमारा लेवल ही नहीं है, और पेपर में आ जाएगा उस दिन कहोगे यार ऐसे क्वेश्चन तो सर ने करवाए नहीं। तो ये सोच सोच का फर्क होता है, उस सोच को सुधारो बस। वेरी गुड, देखो आने पढ़ने वालों के तो सबके आंसर आ रहे हैं, आप भी देख पा रहे हो ना, सब कमेंट कर रहे हैं ना, दो बटे तीन, ये बिल्कुल सही आंसर है इनके। चलिए तो अच्छे से लाइक करते जाओ, पढ़ते जाओ। देखो क्या कहा गया है मेरे द्वारा, मैंने कहा है कि एक ट्राइंगल एबीसी है और बी समकोण है, होने दीजिए, वृत्त आधार बीसी पर बनाए गए हैं। ठीक है, मैंने कुछ नहीं कहा, मैंने वही सेम कॉन्सेप्ट लगाया कि यार मैं ऐसे सोचता हूं कि ये एंगल बाइसेक्टर इसके सेंटर से गुजरेगा, मैंने बता दिया क्यों, बताया ना मैंने अभी, तो मैंने वही वाला काम किया भाई। पहले तो मैंने एंगल बाइसेक्टर की बनाने की कोशिश कर दी, ये लो ये मेरा एंगल बाइसेक्टर, और आगे कहीं भी जाके मिले हमें उससे कोई टेंशन वाली बात नहीं है। ठीक है, अब आगे क्लासिक क्लासिक क्वेश्चन और आने वाले हैं, तो संयम रखो बस। तो क्या हम ये कह सकते हैं कि एक तो ये हमारे पास आर हो गया, ठीक है, एक ये हमारे पास आर हो चुका है, एक ये हमारे पास आर हो चुका है, लेकिन हमें उससे कोई लेना देना नहीं है। आप लोग मुझे बताओ कि ये वाला जो आपके सामने भुजा है ये कितना निकल जाएगा। सेम कॉन्सेप्ट है, यहां अब क्या आ रहा है, नाइन रेशो, नाइन रेशो बराबर किसके है, इस तीन के बराबर है। नाइन रेशो आपका तीन के बराबर है, तो एक रेशो बराबर एक बटे तीन हो जाएगा। यहां कितना आ गया, फोर बाई थ्री, बस, क्योंकि इस फोर के साथ में रिलेशन मैंने निकाला है। ठीक है डियर, सेम कॉन्सेप्ट लगाऊंगा अब मैं, मेरी मर्जी है, मैं लगा सकता हूं। तो यहां पर मैंने क्या कॉन्सेप्ट लगाया जरा आप देखने की कोशिश करिएगा, जो मैं समझाना चाह रहा हूं आप लोगों को, उम्मीद कर रहा हूं समझ में आ जाएगा। ठीक है कि भाई देखो यहां सेंटर है और ये भी सेंटर है और ये भी आर है, तो पहली बात तो ये हो गया कितना आर, और ये हो गया आपका टू are, क्योंकि ये भी आर है और ये भी आर है, तो ये कितना बचेगा, फोर माइनस थ्री are.
क्योंकि मैंने छोटे वाले ट्राइंगल में लगाना है। सेम कॉन्सेप्ट छोटे वाले ट्राइंगल में लगाना है। तो क्या हम ये कह सकते हैं कि पहले मैंने ये छोटू वाला ट्राइंगल ले लिया, इसमें मैंने क्या किया, लंब बटे आधार r upon four minus three r इसी तरीके से मैंने इस वाले में लंब ले लिया चार बटे तीन और आधार कितना था, चार था। कट गया, सॉल्व कर लेंगे थ्री आर बराबर four minus three r, six r बराबर फोर और आर बराबर आ गया टू बाई थ्री। तो जल्दी से मुझे बता दीजिए किन किन विद्यार्थियों को समझ में आ गया है। मजा आ गया क्वेश्चन करके, दिमाग खुला, सोच का दायरा बढ़ा। जो मैं चाहता हूं ना आप लोगों को बनाना, उसके लिए मुझे मेहनत करने दीजिए, और जिनको मेहनत नहीं करनी ना वो मत करो, लेकिन जिनको करनी है ना वो लोग इन क्वेश्चन को करेंगे और पढ़ेंगे भी अच्छे तरीके से। तो प्लीज जो मैं चीजें बता रहा हूं एक बार करके तो जाओ एग्जाम में, फिर देखना कि किस तरह से आप लोगों से अलग हो जाओगे अपने आप। यानी कि एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी एफर्ट लगाने के लिए, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी एफर्ट के लिए उतनी मेहनत करनी पड़ती है, ठीक है। तो जल्दी से मुझे बता दीजिए। मजा आ गया सर, चार बटे तीन एक बार बोलना है ना, ये बता दिया है मैंने कई बार कि इस रेशो में बांटोगे ना आप, क्योंकि ये आपका एंगल बाइसेक्टर है यहाँ पर, ये आपका एंगल बाइसेक्टर है ना, तो इस रेशो में तो बांटोगे पांच रेशो चार में इस तीन को, तो नाइन रेशो बराबर तीन है, एक रेशो बराबर एक बटे तीन, तो ये वाला हिस्सा कितना हो जाएगा four by three. Sir nine कैसे आया, पांच और चार है ना, ये रहा ना, ठीक है। मजा आ गया, क्लियर हो गया। हाँ चलिए, तो यही तो कॉन्सेप्ट लगाया, पिछले वाले में भी तो यही किया था, पिछले वाले में भी तो यही किया था। यहां पिछले वाले में ये एंगल बाइसेक्टर माना था, तो तीन और पांच आठ था, तो आठ रेशो बराबर चार किया था पिछले वाले में, किया था ना। ये आठ चार क्यों, ये चार इस ये रहा, तो इसमें आठ रेशो चार के बराबर, और हमें ये निकालना है तो एक रेशो बराबर एक बटे दो है, तो तीन रेशो बराबर तीन बटे दो आ जाएगा यहाँ पर। चलिए, तो उम्मीद करता हूं क्लियर हो गया होगा। अगला क्वेश्चन और भी अच्छा है, ये लीजिए आज का आपका पहला प्रश्न करके बताइए। कितने स्टूडेंट ने सही आंसर दिया होगा, क्या चीजें सीख रहे हो, ये सारी चीजें मैं जानना चाहता हूं। देखते हैं किन विद्यार्थियों का सही आंसर आता है। और जो सबसे टफ वाली बात है ना, जो सबसे टफ कंसेप्ट था वो पहले वाले का था, जहां पर ऐसे टेढ़े दो सर्किल आ जाते हैं। ये दोनों तो इजी है फिर भी, है ना। सर फर्स्ट क्वेश्चन में ट्रिग्नोमेट्री का रेशो राइट नहीं था सर, बिल्कुल राइट था, बिल्कुल अंकुश, बिल्कुल राइट था, बिल्कुल सही आंसर आ रहा है। दीक्षा त्रिपाठी का आंसर आ गया, रीता पात्रा, आलोक, विश्वजीत मंडल, गोविंद कुमार का बिल्कुल आंसर नहीं देते हैं ना ऐसे स्टूडेंट। चलिए प्रियंका कुमारी का आंसर आ गया, बिल्कुल सही बात है। चलिए तो हम क्या बोल सकते हैं कि एक त्रिभुज की अंतर्वृत्त की त्रिज्या चार दे रखी है, यानी कि आपके सामने क्या बनाया गया है, एक पहले त्रिभुज बनाया गया है और इसके अंदर क्या है, एक वृत्त है।
ठीक है, एक त्रिभुज बनाया गया है और इसके अंदर क्या है, एक वृत्त है जिसकी रेडियस आपको दे रखी है चार। देखो मैं कितने प्यारे कॉन्सेप्ट आपके सामने रखना चाहता हूं और आपको अपने आप समझ में आ जाएगा कि क्वेश्चन क्या कहना चाह रहा है। क्वेश्चन ये कहना चाह रहा है भाई कि छह सेंटीमीटर भुजा है जो विभाजित करती है, यानी कि आपकी एक भुजा तो छह छह सेंटीमीटर की सेकेंड है, लीजिए, और एक आपकी आठ आठ की सेकेंड है जो विभाजित करती है। अब आपसे पूछा गया है दो भुजाओं को ज्ञात करो, तो क्या मैं ये कह सकता हूं किसी, किसी भी, किसी भी त्रिभुज में, किसी भी त्रिभुज की अगर मैं बात करता हूं आप लोगों से, तो यहां पर आपको x और x मानना पड़ेगा, बराबर होता है ना। बाहर के बिंदु से अगर किसी भी सर्किल पर आप स्पर्श रेखा डालते हो तो वो बराबर होती हैं। इसी तरीके से यहां पे बराबर हो गई, इसी तरीके से यहां पर बराबर हो गई। अब आप, आप लोग मुझे बताओ कि भुजा क्या हो रही है, x plus six, दूसरी भुजा क्या हो रही है, x plus eight. अब आप कॉमन सेंस लगा के बताओ, तीसरी भुजा चौदह है ही, कि इन दोनों में डिफरेंस कितना है। तो आप ये कहोगे सर डिफरेंस दो है, ऑप्शन में हम कर सकते हैं कि किसमें डिफरेंस दो है, तो भाई आंसर आ गया ए। लेकिन भाई साहब सोचने वाली बात है कि इसमें तो चलो मैंने आसानी से एक ऑप्शन आपको दे दिया कि भैया दिन में दो का डिफरेंस है, लेकिन मान के चलिए अगर डिफरेंस दो तीन ऑप्शन में दो का होता तो कैसे करते बताओ। अगर तीन चार ऑप्शन ऐसे होते जिनमें डिफरेंस क्या है, दो ही है, जिनमें दो है डिफरेंस सब में, तो कैसे पहचानते? तो क्या ये कोई तरीका थोड़ी ना है, ये तरीका नहीं है, केवल इस क्वेश्चन का आंसर आ गया क्योंकि आपको एग्जामिनर ज्यादा परेशान नहीं करना चाहता। लेकिन मैं आपको परेशान करना चाहूं तो इस क्वेश्चन को पूरा सॉल्व कराने की कोशिश करूंगा आपको। तो चलो पूरा सॉल्व करते हैं इस क्वेश्चन को डियर, और उम्मीद करूंगा कि आप मेरे साथ में मिलकर इसके कॉन्सेप्ट को बताएं। कोई स्टूडेंट बताएगा व्हाट इज द कॉन्सेप्ट, क्या कॉन्सेप्ट हो सकता है, कोई भी स्टूडेंट बताएगा। मैं कमेंट देख रहा हूं, कोई भी स्टूडेंट के दिमाग में कोई कॉन्सेप्ट आ रहा है, इससे रिलेटेड कोई कॉन्सेप्ट मेरे दिमाग में आ रहा है और वह मैं आपके साथ में डिस्कस करूंगा। यहां मुझे इन रेडियस क्यों दे रखी है, क्योंकि मैं जानता हूं इन रेडियस बराबर होता है डेल अपॉन एस। डेल यानी कि एरिया, एस यानी कि अर्ध परिमाप। तो हम यहां कह सकते हैं कि वो कॉन्सेप्ट सर इसमें लग जाएगा, इसका मतलब यानी कि आपका जो एरिया कैसे निकलेगा हीरो के फॉर्मूले से, तो एस बराबर कितना हो जाएगा चौदह और चौदह अट्ठाईस प्लस दो एक्स बटे दो, तो यहां से तो आ गया अपने पास चौदह प्लस एक्स, ये हो जाएगा क्या अर्ध परिमाप। तो एस बराबर कितना ये आ गया। अब एरिया कैसे निकालते हैं हम, हीरो का फॉर्मूला याद है, S into S minus A, S S into S minus A यानी कि एक्स हो गया इंटू एस माइनस बी, ठीक है? तो कितना बच जाएगा? एस माइनस बी तो ये हो जाएगा आठ और एस माइनस सी ये हो जाएगा छः, यही होगा ना? ठीक है, अब इसको हम सॉल्व कर सकते हैं आसानी से। यहाँ से एरिया आ जाएगा आपका, कितना आ रहा है? फोर्टीन प्लस एक्स इंटू अड़तालीस एक्स, ठीक है? तो यहाँ से आप इसको सॉल्व करेंगे, है ना? डेल बाई एस लगाएँगे, उसके बाद में आपके सामने एस पहले से ही पड़ा हुआ है, आप दोनों तरफ स्क्वायर कर देंगे, सॉल्व कर लेंगे, आंसर आ जाएगा। कॉन्सेप्ट समझ में आ गया कि आपको कॉन्सेप्ट क्या लगाना है? कॉन्सेप्ट लगाना है आर बराबर डेल अपॉन एस, क्लियर है? और यहाँ आर आपको चार दे रखा है, एरिया आप निकाल देंगे, ठीक है? सर मैं मन से समझने की कोशिश करता हूं पर ज्योमेट्री बाउंस होती है, मुनेश कुमार कह रहे हैं ये बात। मुनेश कुमार क्या आप शुरू से देख रहे हैं? फिर भी अगर ये स्थिति है तो फिर कुछ नहीं हो सकता भाई, है ना? चलिए, तो समझ में आ गया कॉन्सेप्ट आपको। चलिएगा आगे चलते हैं अगले कॉन्सेप्ट की तरफ। अगला क्वेश्चन शानदार है, इसका आंसर दीजिए। कॉन्सेप्ट समझ में आ गया ना? कैलकुलेशन घर पे बैठ के करनी होती है, ठीक है ना? ऐसा नहीं है कि बस सर ने पढ़ा दिया और हमारा काम खत्म हो गया, ऐसा मत करना, ठीक है? इस क्वेश्चन को करो, चलो जल्दी से मुझे इस क्वेश्चन का आंसर दो। ये सारे क्वेश्चन आपसे पेपरों में पूछे गए हैं कंपटीशन एग्जाम्स में, ठीक है? तो करो ना इन क्वेश्चन को, करो। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन करके बताओ। और अच्छा लग रहा है लाइक वाइक करते रहो। वेरी गुड, बहुत बढ़िया। प्रियंका कुमारी का आंसर आ गया, शक्तिराज, वैशाली पाठक, मुकेश मंडल, बहुत अच्छा है, बहुत बढ़िया लग रहा है यार, करते रहो बस अच्छे से ऐसे ही। क्या बोला गया है? त्रिभुज एबीसी की बात की गई है। त्रिभुज एबीसी में केंद्र मानकर तीन वृत्त खींचे गए हैं, यानी कि तीनों वृत्त आपस में एक दूसरे को क्या करते हैं? टच करते हैं ना। तीनों वृत्त आपस में एक दूसरे को क्या कर रहे हैं? टच कर रहे हैं। हम्म। पहले हम वृत्त बना लेते हैं, एक वृत्त, दूसरा वृत्त और तीसरा वृत्त आपस में टच कर रहा है। तो कॉन्सेप्ट क्या कहला रहा है? कॉन्सेप्ट ये है भाई, सिंपल सा कॉन्सेप्ट है इसके पीछे। एक तरीके से आपने एफिशिएंसी का देखा होगा टाइम एंड वर्क में कि अगर इसकी रेडियस आर वन है इसकी रेडियस are to है और इसकी रेडियस are three है। तो हमने ऐसे ऐसे लिख दिया तो यहाँ तीन इक्वेशन बन जाएँगी। R one plus R three यानी कि त्रिभुज की भुजा मैंने मान ली नौ। R one plus R two दूसरी त्रिभुज की भुजा मैंने मान ली सेवन और R two plus R three तीसरी भुज की त्रिभुज की भुजा मान ली मैंने सिक्स। तो क्या हम ये कह सकते हैं यहाँ पे, है ना? क्या हम ये कह सकते हैं भाई सिंपल हो गया ना बिल्कुल। तो यहाँ पर हम ये कहेंगे कि भैया नौ और सात सोलह और छह बाईस आ रहा है और ये बाईस किसके बराबर है? Two into R one plus R two plus R three के बराबर है। तो यानी कि R one plus R two plus R three बराबर आपका ग्यारह हो गया। अब यहाँ से एक एक करके निकाल सकते हो आप लोग, बिल्कुल निकाल सकते हो। जब मैं कहूँगा आपसे कि R one plus R two, R one plus R three, R two plus R three अगर छः है तो यहाँ से घटेगा तो पाँच आ जाएगा, तो पाँच एक ही ऑप्शन में है, केवल ऑप्शन नंबर बी आंसर आएगा। तो इस तरीके से आप कैलकुलेट कर सकते हैं सारी। जैसे कि मान के चलो मुझे आर वन निकालना था तो मैंने R two plus R three की वैल्यू यहाँ से उठाकर रख दी। अगर मुझे are to निकालना है तो R one plus R three की वैल्यू यहाँ से उठाकर रख दूँगा, और मुझे आर थ्री निकालना है तो R one plus R two रख दूँगा। तो ये मेरे ऊपर डिपेंड करता है कि मैं कैसे निकालना चाहता हूँ। ठीक है, क्लियर हो गया भाई। अच्छे से लाइक वाइक करते रहिए सभी स्टूडेंट। ये अगला क्वेश्चन है, बढ़िया क्वेश्चन है, देखते हैं कि कितने विद्यार्थी इसका आंसर देते हैं सही जवाब। देखते हैं कौन स्टूडेंट। ये क्वेश्चन पूछे गए हैं, अभी सीजीएल में पूछा गया था ये क्वेश्चन, सीजीएल और सीएचएसएल में, पता है आपको। और ये इसलिए करवा रहा हूं कि दिमाग खुल जाए आप लोगों का। ऐसे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, बार बार पूछे जा रहे हैं। जो स्टूडेंट पेपर दे के आया उसको पता होगा, और जिसने पेपर नहीं दिया उसको नहीं पता होता है, वो पेपर में पता लगेगा फिर। तो इसलिए पहले ही करके जाओ। चलिए, जो स्टूडेंट को पता है ना जी, बिल्कुल सबसे पहले आंसर आया शक्तिराज का, बिल्कुल सही जवाब है। विश्वजीत का भी आंसर आ गया। भाई आप लोगों को मजा आ रहा है ना पढ़ने में, ये क्लासिक क्वेश्चन है यार। तो देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन कह रहा है कि ए बी बराबर ए सी है। मैंने कहा ठीक है भाई, मान लीजिए ए बी बराबर ए सी है तो आपको क्या दिक्कत है, लेकिन एक फॉर्मूला यहां से निकल कर आ रहा है आपके लिए। वो फॉर्मूला देखो जरा कि अगर कोई बाहरी बिंदु, अगर कोई बाहर का बिंदु क्या कर रहा है, अगर कोई बाहरी बिंदु वृत्त को काट रहा है, ये वृत्त है, इसको काट रहा है और एक स्पर्श रेखा है, तो किसी को याद आ रहा है थ्योरम? मुझे याद आ रहा है। किसी को थ्योरम याद आ रही है? मुझे याद आ रही है। वो क्या होती है, ए डी स्क्वायर बराबर आपने बताया था सर, वो होता है A P into A B, यही होता है ना। अब बस कॉन्सेप्ट को समझना बस, बाकी तो सारी चीजें मैं करवा दूंगा अपने आप। कॉन्सेप्ट को समझो डियर, क्वेश्चन क्या कहना चाह रहा है उसको समझो कि ए बी बराबर आपके सामने ए सी है। अब एक वृत्त जो बी से जाता है, बी से जाता है और ए सी को मध्य बिंदु, यानी कि ये मिड पॉइंट है, ये आपका क्या है, मिड पॉइंट।
तो मैं आपसे कह दूँ क्या कि ए बी बराबर अगर ए सी है तो इसको मैं मान लेता हूँ टू एक्स, मान लो अपनी मर्जी से, क्या दिक्कत है। उससे क्या फायदा होगा कि ये एक्स हो जाएगा और ये भी एक्स हो जाएगा, क्योंकि बोला गया है क्वेश्चन में भाई कि ये मध्य बिंदु है, तो ये एक्स और ये एक्स हो गया। और मैं आपसे कह देता हूँ कि पी पर काटते हैं तो ये बता दीजिए, तो अब आप देखिए एडी बराबर कितना हो जाएगा आपका एक्स स्क्वायर, एपी आपको रखना है, और ए बी बराबर कितना, ए बी, ए बी आपका है टू एक्स, तो यहाँ से मैंने काटा पीटी कर दी, तो यहाँ से कितना आ गया एपी बराबर आ गया एक्स बाई टू। अब आप लोग मुझे बताओ ए बी बराबर टू एक्स है ना, तो एक्स बराबर कितना आ जाएगा ए बी बाई टू, तो यहाँ मैं रख सकता हूँ एक्स बराबर ए बी बाई टू, तो ए पी बराबर ए बी बाई टू और वन बाई टू तो पहले से ही है, यानी कि आंसर आ जाएगा ए पी बराबर ए बी बाई फोर। ठीक है, सीजीएल में क्वेश्चन आया है नौ तारीख को, ये लीजिए आकाश ने बता दिया। तो क्यों करा रहा हूं भाई मैं, मजे के लिए थोड़ी ना करा रहा हूं क्वेश्चन ये। सर इतना टफ आएगा क्या भाई, ऐसे क्वेश्चन आते हैं पेपर में, इसलिए करवाए जा रहे हैं। और जो लोग ये क्लास नहीं देख रहे हैं ना, लास्ट में बहुत पछताएँगे, ये ध्यान रखना, सच बोल रहा हूं मैं, क्योंकि आपको पता है जिन लोग समझते हैं ना कंटेंट की वैल्यू, उनको पता है कि क्या होता है कंटेंट में। ठीक है, तो ऐसे क्वेश्चन आप करके जाइए और एक भी क्वेश्चन गलत हो जाए तो फिर मेरे को बताइए। क्लियर हो गया भाई, मजा आ रहा है। आप जितने भी लोग देख रहे हैं सभी लोग लाइक करें, चौदह सौ लोग देख रहे हैं, मुझे चौदह सौ लाइक चाहिए अभी, जिससे कि मैं समझ पाऊं कि हाँ जो लोग डेडिकेट डेडिकेशन से पढ़ रहे हैं उनको मजा आ रहा है पढ़ने में। तो कम ऑन गाइस, जल्दी से लाइक करिए वीडियो को। और अगला क्वेश्चन भी खास है, शानदार है, तो ये लीजिए अगला क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है। इस क्वेश्चन का जवाब दीजिए पहले तो, कैसे करोगे भाई, देखते हैं कि कौन विद्यार्थी सही आंसर देता है मेरे लिए। बहुत बढ़िया विश्वजीत, इतना टफ नहीं आता। अच्छा ऋतिक ने पेपर बनाया भाई, इतना टफ नहीं आता। यार मत बोलो ऋतिक, तुम्हें कुछ पता भी नहीं है फिर भी बोलते हो, अच्छा थोड़ी लगता है ऐसे। चलो क्या बोला गया है भाई, क्वेश्चन को देख लो, क्वेश्चन बड़ा प्यारा है। क्वेश्चन, क्वेश्चन बोल रहा, क्वेश्चन बोल रहा है कि ए बी बराबर आपका आठ है, ए सी बराबर आपका छह है, तो सी डी बराबर कितना होगा। अब मैंने आपके सामने कहा कि भाई क्वेश्चन तो यही है, अब इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे भाई, आप कोई बता सकता है? तो देखिए अगर मैं आपसे बोल दूँ कि ये क्वेश्चन अपन को करना है कि ए बी बराबर आठ है, ए सी बराबर आपका छः है, तो सी डी बराबर आपको पूछा गया है, तो ये आपका दस हो जाएगा, बी सी बराबर आपका दस हो जाएगा। कौन सा कॉन्सेप्ट आप इसमें लगाओगे बताओ, कोई स्टूडेंट बताएगा कि कौन सा कॉन्सेप्ट इसके अंदर लगने वाला है?
पाइथागोरस, पाइथागोरस अपनी थ्योरम है, अपन कहीं भी उसको यूज कर सकते हैं, तो आराम से पाइथागोरस लगाओ पहले। जल्दी से बताओ क्या आंसर आएगा आपका इस क्वेश्चन का। तो ए बी बराबर आपका दे रखा है, ए सी बराबर आपको दे रखा है छः, ए सी बराबर आपका दे रखा है छः, ठीक है। ये आपके सामने क्या लगा दूंगा मैं, ट्रिपलेट बन रहा है, हाँ ठीक है ट्रिपलेट बन रहा है। सी डी आपको निकालना है, तो आपको ये वाला ट्राइंगल ले लेना है, एक ये वाला ट्राइंगल ले लेना है। ये आपको पता होना चाहिए ये क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा ये बताओ यार, पाइथागोरस लग रहा है, जल्दी से बताओ। हाँ बिल्कुल सही आंसर है, आंसर में कोई परेशानी नहीं है, मैं कभी कह रहा हूं कि आंसर गलत है तुम्हारा, किसी का आंसर गलत नहीं है, जो कर रहे हैं वो आंसर सही है जिनका, ठीक है। हाँ शानदार क्वेश्चन है, प्रीवियस कॉन्सेप्ट लग रहा है एग्जैक्टली। थ्री फोर फाइव, चलो कर लेंगे, कर लेंगे, मैं आगे चलूं, इस क्वेश्चन को स्किप कर दे, कर लेंगे तो फिर सबको पता लग गया है तो अब तो कर ही लोगे। एनटीपीसी के लिए है क्या? हाँ जी एनटीपीसी के लिए है। और किसके लिए एक तैयारी करवाऊंगा मैं इस टाइम पे बताना मेरे को, सब एनटीपीसी के लिए ही तो है, ठीक है। हाँ आराम से पढ़ाई करो ना यार, इसमें, इसमें एनटीपीसी और ग्रुप डी क्या करेगा। सब पिछले क्वेश्चन है, इक्वल करके लगा देंगे। देखो अगर आप इसको x मान रहे हो तो ये कितना हो जाएगा, आठ माइनस एक्स हो जाएगा, है ना। ये अगर आपने x माना है तो ये तो पूरा आपका सिक्स है, ठीक है, ये आपका पूरा सिक्स है। तो अब यहाँ पर आप ये देख रहे हो कि ये आपके सामने ये कितना हो रहा है, ये इस तरीके से, हाँ बता दें, बताते हैं चलो। एक स्टूडेंट ने बोला था आठ माइनस एक्स, ए डी मान लीजिए एट माइनस एक्स, ये आपका सिक्स दे रखा है, ये आपका अगर मैंने x मान लिया, ये अगर मैंने x मान लिया तो ये x है तो फिर ये भी x हो जाएगा, ये x हो गया तो ये कितना हो जाएगा, टेन माइनस एक्स हो जाएगा, तो ये कितना हो जाएगा, टेन माइनस एक्स हो जाएगा, ठीक है। और यहां से ये कितना हो जाएगा, एट माइनस एक्स, और ये एट माइनस एक्स, ठीक है। और हम जानते हैं ten minus x plus eight minus x बराबर छः होगा। यहां से कितना आ जाएगा, अट्ठारह माइनस टू एक्स बराबर छः हो गया, ठीक है। तो यहां पर कितना हो जाएगा, बारह बराबर टू एक्स, तो x बराबर आपका कितना आ गया, छः आ गया। जब x बराबर छः आ जाएगा तो ये कितना निकल जाएगा आपका टू, और ये कितना निकल रहा है, ये तो छः है ही, तो आंसर कितना आ जाएगा, छत्तीस प्लस चार, रूट चालीस। मजा आ गया क्वेश्चन में? जल्दी से मुझे बता दें क्वेश्चन में मजा आ गया क्या? जल्दी से मुझे बताएं। सर परसेंटेज वाला पीडीएफ नहीं मिला, हाँ डाला नहीं था। मजा आ गया क्वेश्चन में? एक नंबर क्वेश्चन है, तरीका होना चाहिए बस। तरीका आपके पास है तो क्वेश्चन में कुछ भी नहीं है। मैंने सिर्फ कॉन्सेप्ट लगाया है और कुछ भी नहीं किया। एक हिंट एक स्टूडेंट ने दी मुझे और मैंने क्वेश्चन कर दिया, ठीक है। और वो हिंट आप भी दे सकते थे क्योंकि मैंने आपके ऊपर भी छोड़ा था, ठीक है। क्लियर हो रहा है? तो यहां मैंने x मान लिया तो ऑब्वियसली ये 8 माइनस एक्स होगा, ये सारी चीजें क्लियर हैं। ये x है तो ये x होता है क्यों? क्योंकि बाहर के बिंदु से किसी वृत्त पर खींची गई दोनों स्पर्शरेखाएं बराबर होती हैं। तो ये पूरा 10 था तो ये 10 माइनस एक्स हो गया, तो ये बाहर का बिंदु ये है, यानी कि ये 10 माइनस एक्स है तो ये 10 माइनस एक्स होगा, ये 8 माइनस एक्स होगा, तो ये बराबर 6 की तो करूंगा मैं। क्लियर हो गया? मजा आ गया? ऑल the very best. अच्छे से लाइक करते रहिएगा वीडियो को। और अगला क्वेश्चन आपके सामने है, लाजवाब खूबसूरत क्वेश्चन। देखते हैं कि कौन विद्यार्थी करता है। अब लगाइए दिमाग, मैं तो कह रहा हूं कि मजा आ जाएगा, पूरी चीजें क्लियर हो जाएंगी आप लोगों को। तो चलिए जल्दी से मुझे आंसर दीजिए इस क्वेश्चन का, और अगर अच्छा लग रहा है ना लाइक करो, और नहीं भी आता है कोई बात नहीं, सीखने तो आए हो, सीख के जाओगे। अगला प्रश्न ये रहा, इसको करके बताओ किसने किया। 10 माइनस एक्स कैसे आ गया? अरे ट्रिपलेट नहीं बन रहा क्या 6 8 10 का? तो वो 10 ही तो हो जाएगी कर्ण। ज्योमेट्री आज खत्म कर दें, है ना? ज्योमेट्री खत्म कर दें, बहुत सारे बच्चों को बड़ी जल्दी है, ज्योमेट्री खत्म कर दो आज। भाई मेरी इच्छा नहीं है अभी। चलिए क्वेश्चन बड़ा प्यारा है कि एक व्रत बोला गया है, तो एक मैंने व्रत बनाया, क्या बोला गया है? एक व्रत बोला गया है। सबसे पहले आप क्या करेंगे, एक सर्किल बनाएंगे। करवा रहे हैं, करवा रहे हैं, चिंता ना करो। आपने एक सर्किल ड्रॉ कर दिया। बोला क्या गया सर्किल में? सर्किल में बोला गया है कि ए बी जो है वो एल डी पर पी इस प्रकार काटते हैं, यानी कि ए बी और जीवा है, जीवा ए बी है, एक जीवा मैंने मान ली ए बी, मस्त क्वेश्चन है, और एक जीवा मान ली मैंने एल डी। मैंने ऐसे क्यों माना? क्योंकि क्वेश्चन ने बोला है सर। क्वेश्चन ने क्या बोला है? क्वेश्चन कह रहा है कि ये दोनों है ना एक दूसरे को 90 डिग्री पर काटती हैं, यानी कि ये आपका क्या है, 90 डिग्री है। My dear student, अगर दो जीवाएं एक दूसरे को 90 डिग्री पर काटें तो क्या होगा, कोई बताएगा मेरे को? यानी कि यहां पर अगर काट रही है तो एक थ्योरम मैंने आपको बताई थी अंदर के अंदर वाली, यहां पर अगर मैं इसको ओ, ओ पॉइंट मान लेता हूं या फिर पी पॉइंट मान लेता हूं तो क्या हो जाएगा, पी पॉइंट मानो इसको, क्योंकि बोला गया है इसने, है ना, एल पी। तो क्या हम ये कह सकते हैं ए पी इंटू बी पी बराबर एल पी इंटू पी डी।
यहाँ एपी आपको दे रखा है 20, बीपी आपको दे रखा है 36, एलपी आपको दे रखा है 24। तो यहाँ से हम निकाल लेंगे 20 इंटू छत्तीस बराबर 24 इंटू पीडी, और पीडी कितना आ जाएगा यहाँ से, छः छंगा छत्तीस, छः चौके चौबीस, चार पंजे तीस, तीस आ गया, तीस आ गया। अच्छा ये बताओ, जिस दिन आपकी ज्योमेट्री खत्म हो जाएगी तो उस दिन तुम क्या करोगे, सेलिब्रेशन कैसे बनाओगे? थाली, थाली बजाओगे पक्का? अरे भैया पढ़ लो, कोई नहीं पढ़ाएगा तुम्हें ऐसे क्वेश्चंस, ध्यान रखना, ठीक है। फिर दस दिन दो दिन बाद ही कह देंगे कुछ बच्चे, सर वो ज्योमेट्री पढ़ा दो ना, क्योंकि वो नए होंगे, उनको पता नहीं कि ज्योमेट्री कितने दिन चली है। और मैं देख रहा हूँ, कमेंट बता दूँगा तुम्हें, जब मैं कोई और चैप्टर स्टार्ट करूँगा ना तो उस दिन आकर वो कहेंगे सर ज्योमेट्री पढ़ा दो ना सर, ठीक है। चलिए, और अच्छे से लाइक करते रहा करो, बढ़िया तरीके से पढ़ो, दिक्कत कहाँ आ रही है। तो पीडी बराबर तीस आ गया, तो वृत्त का परिमाप पूछा गया है। अरे वाह, अब क्वेश्चन कैसे होगा? तो किसी को याद है आर, अगर मैं इसको मिला दूँ, इसको मैं इससे मिला दूँ, देखना मजा आएगा क्वेश्चन में, इसको मैं इससे मिला दूँ और इसको मैं इससे मिला दूँ, तो क्या एक ट्राइंगल बन गया? क्या एक ट्राइंगल बन गया ये ए डी बी? क्या ए डी बी एक ट्राइंगल बन चुका है क्या? और ए डी बी एक ट्राइंगल है तो इसका ये परिवृत्ति तो कहला रहा है, यानी कि सरकम रेडियस, तो वो क्या होता है A B C upon four delta, बोलो यही होता है ना सरकम रेडियस। हमें तो परिमाप निकालना है ना, इसी वजह से सारा काम करना पड़ रहा है, इसी वजह से सारा काम करना पड़ रहा है कि रेडियस आएगी तभी तो परिमाप निकालूँगा टू पाई आर लगा के। अब ये मैंने क्या किया, ठीक है, अब क्या करेंगे हम, तो देखिएगा जरा कि एडीबी मुझे दे रखा है, तो क्या मैं ये निकाल सकता हूं? ये ये कैसे निकालूँगा एडी? पाइथागोरस से। ये तीस है, ये बीस है, तो पाइथागोरस लगाता हूं भाई, थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है लेकिन मजा आता है ऐसे क्वेश्चनों को करने में। तो यहां पर पाइथागोरस लग जाएगा, ठीक है, क्लियर, पाइथागोरस लग जाएगा, और यहां पर भी पाइथागोरस लग जाएगा, 36 का स्क्वायर प्लस 30 का स्क्वायर। तो यहां से कितना आ रहा है एक बार आप बता दें जिसने भी निकाला हो, तो ये आ रहा है दस रूट तेरह, दस रूट तेरह, और ये आ रहा है बारह सौ छियानवे प्लस तीस का स्क्वायर नौ सौ, तो ये हो जाएगा कितना इक्कीस सौ छियानवे, और ये चला जाएगा छत्तीस इक्यासी, छह रूट इक्यासी, ऐसे कुछ आ रहा है क्या देखना, एक बार चेक कर लो आप लोग, यही आ रहा है ना, आना तो यही चाहिए, ये बिल्कुल सही है, है ना, ठीक है ना, क्योंकि छत्तीस का होता है बारह सौ छियानवे और इसका हो जाएगा नौ सौ, तो हम्म छत्तीस का छह निकल जाएगा, इकसठ आएगा, सिक्सटी वन आ रहा है ना, सिक्सटी वन आ रहा है, सिक्सटी वन आ रहा है, इसको सिक्सटी वन कर दो, सिक्स रूट सिक्सटी वन, ठीक है, six root sixty one. Sir chair पर प्रॉब्लम हो रही है, हाँ चलिए तो आगे चलते हैं। सिक्स रूट सिक्सटी वन हो गया, ये बात समझ में आ गई आप लोगों को, तीनों भुजाएँ आ गई। क्वेश्चन बड़ा प्यारा यार, मजा आ गया। आर निकालना है तो ए कितना है, ए ए कितना है भाई, छप्पन, बीस और तीस छप्पन हो गया ना, फिफ्टी सिक्स, बी दस रूट तेरह और सी कितना हो जाएगा भाई अपना, सिक्स रूट सिक्सटी वन, ये हो गया A B C upon four delta, है ना, चार और एक बटे दो आधार इंटू ऊंचाई, तो आधार फिफ्टी सिक्स है और ऊंचाई तीस है, तो कैसे करेंगे, छप्पन से तो छप्पन चला गया, दो से चला गया दो बार, तीस दूनी साठ से साठ चला गया, आंसर कितना आ जाएगा, ये जो गुणा करने पर कितना आ रहा है, यूनिट डिजिट तीन आ रहा है ना, तो केवल और केवल ऑप्शन नंबर बी आ सकता है, क्योंकि यूनिट डिजिट केवल तीन ही आएगा, तो केवल ऑप्शन नंबर बी आपका आंसर बन रहा है, क्योंकि हमें तो ये आर निकाला है, तो टू पाई आर आपका आंसर आएगा, टू पाई आर, तो आर आपका ये है तो टू पाई आर आपका आंसर हो गया, क्योंकि आपको परिमाप निकालना है। मजा आ गया, ठीक है, मजा आ गया क्वेश्चन में। अरे यार शानदार क्वेश्चन है, दिल खुश हो जाता है यार, मतलब अगर अपन तीन चार क्वेश्चन ऐसे दिन में कर लें तो दिल खुश हो जाता है, हो जाता है ना। पढ़ने वाले स्टूडेंट से पूछ रहा हूं, जो बस देखने आए हैं कि साहिल सर क्या कर रहे हैं, उनसे नहीं पूछ रहा मैं, ठीक है। सर रेडियस करके बनाए सेंटर एक बटे दो भाग डिवाइड करते हैं तो हाँ वैसे भी कर सकते हैं, लेकिन ये तरीका सही है, है ना। चलिए इजी मेथड से बनाइए सर, इजी मेथड से बनाइए, इजी मेथड ही है ये, कॉन्सेप्ट है इसमें, इसमें दिक्कत कहाँ आ रही है? पाइथागोरस तो लगानी पड़ेगी भाई, तभी तो निकालोगे ना भुजा, और इससे इजी क्या हो सकता है? That is the procedure of question, ये तो प्रोसीजर है क्वेश्चन का, ये क्वेश्चन की डिमांड है, ठीक है। चलिए एल को पी से ज्वाइंट कर लेते, तो कर तो रखा है। अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, बीडी की वैल्यू कैसे निकाले, बीडी की वैल्यू कैसे निकाले, पाइथागोरस से, ये 90 डिग्री है ना, ये आधार है, ये लंब है, निकाल लो बीडी की वैल्यू। अगला क्वेश्चन ये रहा, ऑसम क्वेश्चन है, बढ़िया क्वेश्चन है, चलो करके बताओ इस क्वेश्चन को, देखते हैं कौन स्टूडेंट करके बताता है। चलो बताओ। हम्म मेंस का बैच प्लस पे बता दीजिए। उदित मेरा 27 तारीख से बैच स्टार्ट हो रहा है, पूरा कोर्स बन चुका है, अब बस बैच लॉन्च होने वाला है 27 तारीख को, उसमें हम पेपर करेंगे, ठीक है, जिसमें शानदार शानदार क्वेश्चंस होंगे एसएससी कैटेगरी में। और उस, उसी में मैं बोल रहा था ना आपसे, एक कंप्लीट बैच लेकर आऊंगा जो सभी एग्जाम्स के लिए होगा। एक बार मैथ अच्छे से पढ़ लो, मतलब मैथ अच्छे से पढ़ी जाती है छह सात महीने, तब जाके आपकी सारी मैथ क्लियर हो जाएगी। तो टाइम लगता है, लेकिन बस सीखने के लिए सब करना पड़ेगा भैया ना, कॉम्प्रोमाइज नहीं चलेगा। आंसर आ गया 6.25, बिल्कुल सही जवाब है, बहुत सारे स्टूडेंट्स ने आंसर दिया है। देखते हैं कि कितने स्टूडेंट का सही आंसर है, कितने स्टूडेंट का गलत आंसर है। चलिए, तो ये क्वेश्चन बड़ा अच्छा था, कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को देखिएगा आप लोग। 6.25 राइट आंसर आ रहा है। मैं ये कहना चाहता हूं कि एबीसीडी आपका एक वर्ग है जिसकी भुजा आपको दे रखी है 10। अब आप लोग मुझे बताइए कि ये, अगर ये आपका सेंटर हो गया, अगर ये सेंटर हो गया तो मैं ये कह सकता हूं ये पूरी भुजा आपकी 10 है और ये आपकी रेडियस है, ये तो रेडियस होगी ना, ये अगर वृत्त का केंद्र है तो ये रेडियस हो जाएगा, तो ये वाली भुजा कितनी हो जाएगी, ये ये वाली, तो क्या मैं ये कह सकता हूं ये 10 माइनस are हो जाएगी। क्यों हो जाएगी? क्योंकि वर्ग की भुजा तो 10 है ना। वेरी गुड, यहां तक तो क्लियर हो गया होगा। अब आगे क्या बोला गया है कि एक वृत्त ए से, ए तथा डी से एक वृत्त खींचा गया है, ठीक है, बीसी पर स्पर्श करता है, ये भी ठीक है, तो वृत्त की त्रिज्या ज्ञात करो। भाई देखो कॉन्सेप्ट ये समझ में आ रहा है कि ये आपका टेन माइनस are हो गया, ठीक है। अब यार और क्या कर सकते हैं अपन, इससे इसको मिलाएं तो ये रेडियस कहलाएगी, बिल्कुल कहलाएगी भाई। तो क्या मैं ये कह सकता हूँ ये रेडियस कर दो आप, क्योंकि जो रेडियस ही तो कहलाएगी डियर। आराम से करो, कोई जल्दबाजी है क्या? मजा आ रहा है जब लर्निंग करने के बाद में आपको चीजें समझ में आने लग जाएं तो यही आपकी कमाई है। यानी कि ये आपका पांच हो जाएगा क्योंकि वर्ग की भुजा का आधा, तो पाइथागोरस लगा सकता हूं, क्या हो जाएगा आर स्क्वायर बराबर टेन माइनस are का होल स्क्वायर प्लस पांच का स्क्वायर, तो आर स्क्वायर बराबर सौ minus two R plus R square plus पांच का स्क्वायर कट जा, टू are बराबर एक सौ पच्चीस, ठीक है, टू are बराबर एक सौ पच्चीस, ठीक है ना, और यहां से आ जाएगा, क्या हो गया, क्या हो गया भाई, ठीक है, चीजें क्लियर हो रही हैं। हाँ, तो यहां पर हमारे पास कितना आ जाएगा, क्लियर है ना, हम वर्ग की भुजा दे रखी है और सौ माइनस टू are तो ये आर बराबर कितना हो रहा है? बासठ पॉइंट पाँच आ रहा है क्या? Twenty, oh sorry sorry twenty R होगा। मैं वही सोचूं क्या हो रहा है। हाँ ठीक है, तो ये हो जाएगा टेन आर, ये हो जाएगा six point two five. Six point two five is the right answer of this question. Answer आ गया भाई। अगले क्वेश्चन की तरफ चले। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, इसको करके बताओगे? कौन करके बताएगा भाई? जल्दी से आप लोग करके बताओगे भाई, करके बताओ, मजा आना चाहिए भाई, हर क्वेश्चन आपके लिए है। हम्म, ट्वेंटी आर है वो, ठीक है। तो क्या हम ये कह सकते हैं, ये क्वेश्चन क्या कहना चाह रहा है कि P R Q, P R Q अगर ये 45 डिग्री है, ये अगर आपका 45 डिग्री है, क्यू आपका अगर समकोण है, तो क्या हम ये कह सकते हैं कि भाई अगर ये आपका 45 है, ये समकोण है, तो सिंपल सा लॉजिक है, ये वाला भी 45 होगा, और ये अगर 45 हो गया तो ये वाली भुजा भी बराबर होगी इस वाली भुजा के। बोलो, क्योंकि 45 डिग्री के सामने की भुजाएँ दोनों भुजाएँ बराबर होने वाली है ना। जी बिल्कुल सही सोचा सर आपने। तो क्या हम ये कह सकते हैं कि सर ऐसा है तो ये अगर मैंने मान ली ये साइड अपनी ए है, तो ये साइड भी अपनी क्या होगी, ए ही होगी, होगी ना। तो आपसे क्या बोला गया है, एक एक करके सारी चीजें देखते जाइए आप लोग। मैं आपसे ये कहना चाहता हूं, तो ये वही वाला बात बन गया ना कि अगर कोई बाहर बिंदु है और दो सेकंड है, है ना, तो कोई बाहर बिंदु है और दो सेकंड है, यानी कि एक ये बिंदु हो गया और एक ये बिंदु हो गया, एक ये बिंदु हो गया, एक ये बिंदु हो गया। तो क्या लगाते हैं formula, R D, R D into R P बराबर R E into R Q. समझ में आ गई बात? ये बात आपको समझ में आनी चाहिए, लेकिन अब नहीं आई तो फिर पेपर में भी नहीं आएगी, है ना, क्योंकि ये कॉन्सेप्ट है सारे के सारे। ठीक है, अब हम ये कह सकते हैं कि भाई ये अगर सर आपने बता दिया तो यहाँ आर डी आपको दे रखा है तीन, मैंने ये तीन दे रखा है ना, बोलो ये तीन दे रखा है, तो क्या मैं ये कह सकता हूं ये अगर ए है, ये ए है, तो ये पूरा कितना हो जाएगा, root two A, ninety degree, forty five, forty five, तो ये कितना हो जाएगा आपका, ये कितना हो जाएगा जल्दी से मुझे बता दो, है ना। ये आपके सामने हो जाएगा आर डी हो गया और ये रूट टू ए, तो तीन इंटू रूट टू ए बराबर आर ई। तो ये अगर ए है और क्यू ई आपका दे रखा है फाइव रूट टू, तो ये वाला कितना हो जाएगा, A minus five root two. तो आप सॉल्व करके रखते हैं इसकी value, three into root two A बराबर फाइव रूट टू, है ना, फाइव रूट टू नहीं, पूरा का पूरा ए आएगा, A into A minus five root two.
ए से ए कट गया, सॉल्व कर लेते हैं, ये कितना आ जाएगा, फाइव रूट टू इधर चला जाएगा, चला गया ना, तो three root two five root two eight root two आ जाएगा, एट रूट टू आपका ए आ गया। तो आपसे पूछा गया है पी आर की लंबाई, तो पी आर कितना है, रूट टू ए, तो पी आर कितना है, रूट टू ए, तो आंसर कितना आ जाएगा, A root two into root two. यही तो पी आर है, चेक करो, अरे यही तो पी आर है, पी से आर रूट टू ए, तो ए निकला है अभी तो, तो आंसर कितना आएगा डियर, सिक्सटीन यूनिट। अच्छा क्वेश्चन है ना, मजा आ गया क्वेश्चन में, क्लियर है, समझ में आ रहा है सब कुछ, मजा आ गया क्वेश्चन में भाई, मुझे तो बड़ा अच्छा क्वेश्चन लगा ये। जहां पर हमें ये दे रखा है क्यू ई और ये पूरा ए था तो ये A minus five root two हो गया, ये रूट टू ए पूरा होगा और ये थ्री है, तो हमें उससे क्या मतलब है, हमें तो यही तो निकालना होता है आर डी और आर पी, तो आर डी पता है और आर पी पता है, तो आंसर आ गया। बहुत प्यारे प्यारे क्वेश्चन करा रहा हूं, शायद ही आपने कभी करे हो ऐसे क्वेश्चंस, ठीक है। तो ये क्वेश्चंस आप देख लीजिए, यहां से आपको होमवर्क में करके लाने हैं। कल ऐसा करता हूं, कल ये लास्ट क्लास आपकी ले लेता हूं, उसके बाद अपन न्यू टॉपिक स्टार्ट करेंगे, ठीक है। कल ये लास्ट क्लास आपकी ले लेता हूं सर्किल की, एक दो तीन चार पांच छह सात, सात क्वेश्चन है मात्र। सात क्वेश्चन के बाद में आपकी न्यू क्लास स्टार्ट करेंगे, कोई न्यू टॉपिक पढ़ेंगे, ठीक है। तो बी रेडी, लेकिन वीडियो को आप लाइक जरूर करना, शेयर जरूर करना, अपने विद्यार्थियों सभी लोगों को शेयर जरूर करना, ठीक है। जितने भी विद्यार्थी देख रहे हैं जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किया वो लाइक करेंगे। अगर आप मेरा कोर्स लेना चाहते हैं तो मैं बता देता हूं मेरा कोर्स कहां कहां चल रहा है। मेरा कोर्स यूपीएससी में भी चल रहा है, बैंक में आने वाला है, रेलवे में मेरे कोर्स चल रहे हैं, डीआरडीओ में मेरा प्रैक्टिस सेट चल रहा है और सीजीएल, सीएचएल, सीपीओ के लिए मैं पूरी तैयारी करवा रहा हूं एसएससी के लिए। तो सब में मेरे कोर्स चल रहे हैं। आप एक कोड लगाकर सभी सब्जेक्ट के कोर्स ले सकते हैं। मेरे तो चल ही रहे हैं, बाकी आपको सभी सब्जेक्ट के कोर्स और टेस्ट सीरीज दोनों मिल जाएंगी। साहिल टेन अगर आप कोड लगाते हैं, S A H I L one zero without any space, ठीक है। साहिल टेन आपको लगाना है बिना किसी गैप के, दस परसेंट की छूट के लिए। अनअकैडमी लर्निंग ऐप को आप डाउनलोड कर लेंगे गूगल प्ले स्टोर से। रेलवे वाले रेलवे एग्जाम, यूपीएससी वाले यूपीएससी, बैंक वाले बैंक सेलेक्ट करेंगे, एसएससी वाले एसएससी, नेट, यूजीसी नेट की भी क्लास चल रही है, कैट की भी क्लास चल रही है। तो ये सारे स्टूडेंट अपने अपने अलग अलग गोल सेलेक्ट कर सकते हैं, जहां कर भी, जहां के भी हों। जैसे कि मैंने रेलवे वाले बच्चों के लिए रेलवे सेलेक्ट कर लिया, उसके बाद मैं आगे जाऊंगा गेट सब्सक्रिप्शन पर। गेट सब्सक्रिप्शन पर जाने के बाद में मैं छह महीने का कोर्स लूंगा, जिसमें मेरे को सभी सब्जेक्ट की सभी क्लासेस मिल जाएंगी, साथ के साथ टेस्ट सीरीज भी मिल जाएगी, ठीक है। चलिए, तो फिर मैंने कोड लगाया साहिल टेन, मेरा क्या है, नाम है, तो आपके नाम, मेरे नाम से साहिल टेन कोड बन गया, जिससे कि आपको दस परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। S A H I L one zero without any space, उसको अप्लाई कर दूंगा, रेफरल कोड अप्लाइड हो जाएगा। रेफरल कोड अप्लाइड होने के बाद में क्या होने वाला है, आपको दस परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। चलिए, तो ये आप मेरा टेलीग्राम चैनल है, आप मुझे यहाँ फॉलो कर सकते हैं, ठीक है डियर। तो मैं अर्जुन पंडित में पीडीएफ डाल दूंगा, परेशान मत हो, ठीक है। उम्मीद करता हूं कि आपने मजा आ गया होगा पढ़कर, और जैसे क्वेश्चन आप कर रहे हो ना, मस्ती से करते रहो यार, टेंशन मत लो यार। जो पढ़ा रहा हूं बेस्ट पढ़ा रहा हूं। इंडिया में आपको कोई भी इस तरह का कंटेंट नहीं देने वाला है यूट्यूब पर, ये आप लिख के रख लो, आज भी आपको भी ये पता होगा, ठीक है। मैं इसलिए दे रहा हूं आपको कि आप अच्छा पढ़ पाएं, और इनमें से ही क्वेश्चन एग्जाम में आएगा, और जिस दिन एग्जाम में क्वेश्चन आ जाएगा उस दिन आप याद करोगे साहिल सर को, तो इसलिए वीडियो को शेयर जरूर करना है, ठीक है डियर। तो उम्मीद करता हूं, take care, bye bye, hope you like it, love you all, as always खुश रहिए, मस्त रहिए, स्वस्थ रहिए और व्यस्त रहिए। Bye bye, take care. Share और लाइक करना मत भूलना, ठीक है ना। चलिए।